elvish yadav को लेकर के इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि देर शाम elvish yadav को गिरफ्तार किया गया था नोएडा पुलिस की ओर से और अब elvish yadav को कोर्ट में पेश कर दिया गया है। elvish yadav को लेकर के बड़ी खबर सामने आ रही है। कोर्ट ने elvish yadav को लेकर बड़ा फैसला लिया है। rave party मामले में सुनवाई थी elvish yadav की और पुलिस ने न्यायिक हिरासत की मांग की थी कोर्ट से। कोर्ट ने elvish yadav मामले में न्यायिक हिरासत दे दी है पुलिस को। बताते चले कि elvish yadav मामले में 14 दिन की न्यायिक हिरासत दी गई है। elvish yadav को अब 14 दिन पुलिस कस्टडी में रहना होगा, जहां सवालों के जवाब देने होंगे elvish yadav को। बताते चले कि लगातार elvish yadav से पूछताछ की जा रही थी, जिसके बाद असंतोषजनक जवाब मिलने के बाद ये गिरफ्तारी हुई और उसके बाद अब elvish yadav को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। जिला अस्पताल में उनकी मेडिकल जांच कराई गई। फिर Youtuber की गिरफ्तारी के बाद सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी वायरल हुआ, जिसमें पुलिस वालों के साथ हंसते हुए नजर आए elvish yadav और साथ ही ये दावा किया जा रहा था कि elvish yadav को किसी का सपोर्ट मिल रहा है। अब इन तमाम दावों को लेकर के पुलिस भी सवाल पूछेगी। बता दें कि जिला अस्पताल में मेडिकल जांच करा ली गई है। सूरजपुर कोर्ट में elvish yadav को पेश किया गया था और सूरजपुर कोर्ट ने elvish yadav पर यह बड़ा फैसला लिया है, 14 दिन की न्यायिक हिरासत elvish yadav की।